यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं ranch simulator. तो जैसा कि आप लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैं अपनी रेंच के अंदर कुछ गाय भैंस और ढेर सारी बकरियां लेकर आया था और उनके लिए मैंने एक बहुत बड़ा एरिया भी बनाया था जहां पर वो अपना घूम फिर सके, कुछ खा पी सके। और उसके पीछे का मेन रीजन ये था कि अपने अपने बर्न हाउस में ना बहुत सारे पिग हो गए हैं, वो भी छोटे छोटे नहीं, एकदम एकदम बड़े बड़े भाई। बाकी हाँ वो बात अलग है कि जितने बड़े पिग हो गए उन्हें मार के हमें उतना ही उनसे पॉर्क मीट मिलता है, जिससे बेच के मैं ज्यादा से ज्यादा पैसा कमा पाता हूँ। बट पैसा कमाने के लिए आज हम लोग एक नया बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं और वो है farming. देखो अभी तक मैं डिपेंडेंट था सिर्फ और सिर्फ एनिमल्स पे कि मैं उन्हें लाऊंगा, पालूंगा, मार के बेच दूंगा या फिर मुर्गियों को पालूंगा और उनके अंडे बेचूंगा। बट फाइनली हम लोग एक नया बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें मैं ढेर सारे वेजिटेबल्स, फ्रूट्स को ग्रो करूंगा और उन्हें बेचूंगा। लेट्स गो, चलते हैं काम पे। Alright guys, welcome back to my ranch. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हम लोग farming करने वाले हैं, तो उसके लिए सबसे पहले मुझे एक बढ़िया सा एरिया ढूंढना होगा जहां पर मैं एक बहुत बड़ा GREENHOUSE बनाने वाला हूं। मतलब ऐसे farming हम लोग ओपन लैंड में नहीं करेंगे, GREENHOUSE बनाकर उसके अंदर farming करेंगे ताकि हम लोग एक ही जगह पर मल्टीपल चीजें उगा पाएं। और एक सेकेंड, लास्ट टाइम गाइस मैं बताना भूल गया था कि मैं एक हॉर्स भी लेकर आया था, वो तो ठीक है, तेरी भैंस की टांग बाहर जाने की कोशिश क्यों कर रहा है ये? एक तो भाई है भी ऐसा कूद के चले जाएगा। ये देखो ये भाई पिक के ऊपर चढ़ के बाहर जा रहा है। बेटे डंडा मार, इधर आ तू, इसको अंदर छोड़ कर आऊंगा मैं। अरे अब पागल है क्या भाई, क्या कर रहा है ये? इधर से चल भाई, ये छोटे छोटे पिग ये मरेंगे भाई। इतने ज्यादा पिग हो गए हैं ना भाई, मतलब चलना फिरना मुश्किल हो गया बेचारे इस घोड़े का। बाकी इसको छोड़कर आना अंदर, बाहर में जा, मैंने बाहर में जा, तेरी ऐसी की तैसी मैं ना लेकर जा रहा तेरे को। अरे अभी तो बाहर ही चले आया था। मुझे ना एक चीज ट्राई करनी है कि क्या अपना ये हॉर्स कूद के बाहर जा, ये कूद के बाहर जा सकता है भाई। इसके लिए मुझे एक्स्ट्रा सिक्योरिटी लगानी पड़ेगी। रुक जाओ वापिस अंदर, ये आ सकता है भाई लेकिन ये शायद से जाएगा नहीं। मैं पहले तो इससे उतरता हूँ, चुपचाप यहीं रही हो वरना बेटा डंडा ले आके वहां पे बांध दूंगा। बाकी ये अंदर क्या हिसाब चल रहा है यहाँ पर, ये कुछ ये नई वाली बकरी मैं लाया था व्हाइट कलर की, और और को क्या लाया था मैं भाई। एक तो यार ये इतने ज्यादा पिग हो गए हैं ना, कोई तीसरा एनिमल भैया नजर ही नहीं आता है। हाँ ये काव है कुछ अलग टाइप की, मैं काव बफेलो और भी पता नहीं क्या क्या लाया था। बट फिलहाल ठीक है, आज ये इनको इनको यहीं पर घूमने देते हैं। इनका खाना पीना सारा अंदर रखा हुआ है तो मुझे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मतलब यार अभी ये एरिया तो ऐसा हो रखा है कि बार्न हाउस कम चिड़ियाघर ज्यादा लग रहा है भाई, हर टाइप का एनिमल यहाँ पे है। हाँ तो जैसा कि मैंने बताया था मुझे एक ओपन एरिया चाहिए होगा जहां पर मैं GREENHOUSE बनाऊंगा। फिलहाल ओपन एरिया ये है, ओपन एरिया ठीक ठाक, तो मैं यहाँ पर अपना GREENHOUSE बना सकता हूँ। तो सबसे पहले ना इस ओपन एरिया में मुझे थोड़ी बहुत चीजें को ठीक करना होगा, जैसे कि बेंच फालतू पड़ा हुआ है, इसको तोड़ के यहाँ से हटा देता हूँ। लेट्स गो. और और यहाँ पर ये बड़े वाला पेड़, क्या मैं इसे कट कर सकता हूँ? ये कुछ ज्यादा ही बड़ा है, शायद मैं इसे नहीं कट कर पाऊंगा। वो कट कर सकता हूँ मैं, नाइस। देख रहे हो ताकत, देख रहे हो तुम मेरी, एक में ही गिरा दिया भाई। <laughs> इतना बड़ा पेड़ एक में ढेर हो गया। ला लकड़ी भी बन गई उसकी। वो ये इधर आ तू, अंदर चल। ये उस दिन जो भाग के गई थी ना, ये वही वाली काव है, यहीं पे घूम रही थी। ये बाहर क्या घूमने में मजा आ रहा है, अंदर इतना सारा दोस्त वगैरह है, तेरे खाना वाना है। चलो चलो अभी अपनी बात मान रही है, एकदम मस्त तरीके से भागते भागते आ रही है। चल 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 चल, आजा आजा बेटे, आजा आजा आजा, लेट्स तो ये दरवाजा ओपन करना है, यहाँ से सीधा अंदर आइए वरना कोई और बाहर आ जाएगा। चल ये करा मैंने बंद। हाँ हाँ देख रहा हूँ मैं तेरे को, देख रहा हूँ, एक्टिंग कर रहा है। जैसे ही दरवाजा ओपन करूंगा देखना कैसे आएगा बाहर जाने के लिए। अच्छा आजा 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 आजा, ले जा बाहर जा, हमसे बदमाशी नहीं हुई। मैं कूद के जा सकता हूँ क्या? ओ नाइस, मेरे को दरवाजा खोलने की जरूरत नहीं है। हाँ तो जैसे कि मैं कह रहा था, मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा घास वगैरह उग गई है, ये काटनी पड़ेगी। ये सब फालतू लकड़ियां यहाँ से हटानी है, ये सब हटाओ भाई, गंदगी नहीं चाहिए। अगर ये सब पड़ा रहेगा तो मैं यहाँ पर GREENHOUSE नहीं बना पाऊंगा। ये बहुत सारी लकड़ियां हैं, इनको उठा उठा कर मुझे इधर रखना है। चल भाई तू भी आ, इधर गिर, तू इधर आ और इधर रह। नाइस, तो अभी काफी अच्छा खासा ओपन एरिया मुझे मिल गया है, बट यहाँ पर अभी बहुत सारी घास है। तो इस घास को काटने के लिए मुझे ग्रास कटर वाली मशीन लानी होगी, जो कि शायद से व्हीकल शॉप पे मेरे को मिल जाएगी। और वैसे भी अपडेट्स आया तो हो सकता है कोई ना कोई नई गाड़ी आई हो। तो ठीक है, अभी फिर फटाफट से गाड़ी में बैठते हैं, स्टार्ट करके जल्दी से हम लोग चलते हैं व्हीकल शॉप पे और देखते हैं कि कोई नई गाड़ी आई है या फिर नहीं। Let's go भाई, गाड़ी की स्पीड बहुत सही है, देख रहे हो देख रहे हो। अरे अरे आराम से मजाक कर रहा हूँ, गिर जाएगी ये तो। डन, तो व्हीकल शॉप ज्यादा दूर नहीं है अपने रेंज के, एकदम बस बाहर निकलते ये सामने आ गया अपना मस्त डीलरशिप। यहाँ पर गाड़ी, ओ नाइस, क्या पार्किंग करी है। जल्दी से चलते हैं हम लोग शॉप में। और पीछे एक बैंक भी ओपन हुआ है, नाइस। पैसा वैसा कहाँ जमा कराना है भाई? हेलो आंटी जी, बैंक का क्या सीन है? ओ हम लोग ऐसे लोन वगैरह ले सकते हैं भाई। मेरे पास अभी three thousand eight hundred forty dollars पड़े हैं बस। आ, शायद लोन लेने की जरूरत पड़ जाएगी आज, मेरे को ऐसा लग रहा है। बट ठीक है यार, अपने पास ना बहुत सारे अभी पिग हैं तो मैं उन्हें मार के बेच सकता हूँ, अच्छा खासा पैसा मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर से मेरे को चाहिए ग्रास कटर है भैया आप पे। ये क्या है? हार्वेस्टर। भाई ये नया व्हीकल आया कोई बढ़िया सा, मेरे को भी इसका यूज नहीं पता इसलिए मैं लूंगा नहीं। और ये ट्रैक्टर भी यहाँ पर आया है, ट्रैक्टर लेकिन कौन ही लेगा भाई, इसकी जरूरत क्या है? SUV, sedan, small truck, pickup vehicle. इस पिकअप व्हीकल के अंदर मैं दो पिग, दो काउ या दो गोट ला सकता हूँ। और मेरे पास ये एटीवी है, पिकअप एक, ये गाड़ी तगड़ी लग रही है यार। और क्या क्या आया है यहाँ पर भाई? कुछ ऐसे खास कार तो नहीं आई है भाई। इसकी इतनी बड़ी दुकान है, इस पे ग्रास कटर ही नहीं है। चल तेरी भैंस की, बंद कर दे इसको। छी यार, ग्रास कटर कहाँ मिलेगा अभी मेरे को? तो पहले चल के वो देखना है। शायद अगर यहाँ पर नहीं मिला तो हार्डवेयर स्टोर पे मिल सकता है, वो भी ज्यादा दूर नहीं, यहाँ से सामने ही है। चलकर एक बार पता करता हूँ कि क्या इसके पास ग्रास कटर है, मतलब वो मशीन है या फिर नहीं। Let's go, गाड़ी को लेकर चलते हैं अंदर और यहाँ पे मैं कर देता हूँ मस्त पार्क। डन। भैया ग्रास कटर दिख तो नहीं रहा है मेरे को इसकी दुकान पे, बट फिर भी एक बार पता कर लेता हूँ। यहाँ पर I think, ओ ये रहा drivable lawn mower. Let's go, इसको बाय करना है मुझे। चेकआउट। अब मैं इसे लोड करके ले जा पाऊंगा कि चला के ले जाना पड़ेगा? I think मुझे इसे चला के ले जाना है। प्लीज यार ऐसा मत करो। छी यार रोना आ जाएगा भाई। मुझे गाइस अभी 10-15 की स्पीड पे इस गाड़ी को लेकर थोड़ी थोड़ी सी घास काटने के लिए इतनी कम स्पीड में मुझे घर जाना है। और दूसरी बड़ी प्रॉब्लम की बात यह है कि मेरी एक गाड़ी यहीं पर रहेगी। नाइस। अबे यार इसके अंदर कोई बूस्ट वूस्ट नहीं है क्या? किसी तरीके से इसे किसी गाड़ी पे लोड नहीं करा सकता? हेलो हेलो भैया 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 लिफ्ट दे दो यार, थोड़ा धक्का मार दो, मैं तेज चले जाऊंगा। देख रहे हो भाई ट्रक तक मुझे आज ओवरटेक कर रहा है। वेट, मैं, मैं 10 की स्पीड बोल रहा हूँ बट असलियत में इसकी 6 की स्पीड है। भाई साहब मैंने तो ज्यादा तारीफ कर दी उल्टा इसकी। चलो गाइस कोई बात नहीं, मैं थोड़ी देर सो जाता हूँ, शायद हम लोग कल तक तो पहुंच ही जाएंगे। ठीक है, वैसे अब मैं इसको लेकर तो जा रहा हूँ, एक बार पता कर लेता हूँ घास काट भी रहा है या फिर नहीं। अरे अबे ओए तेरी भैंस की टांग। घास तो कटी नहीं रही। मान लो ये घास है, ठीक है, ये ये घास है, ये रही, इतनी सारी घास है, ठीक है। अगर मैं इसमें बैठूं और इसको चला के घास काटूं तो क्या घास कट रही है? अबे नकली है भाई ये, घास काट। भाई मेरे को तो लग रहा है स्कैम हो गया भाई अपने साथ, ये घास नहीं काट रही, वो समझ नहीं आ रहा क्या सिस्टम है।
A few inches later.
तो भाई फाइनली मैं इस गाड़ी को लेकर अपने रेंच पर वापस पहुंच चुका हूँ और चलाते चलाते दोपहर के तीन बज चुके हैं और मौसम वगैरह एकदम खराब हो गया है, बट मुझे अभी तक समझ नहीं है। ओ वेट, ये देखो यहाँ पर आते ही घास कटने लग गई है ऑटोमेटिकली। शायद से हम लोग अपने ही एरिया की घास काट सकते हैं। देख रहे हो यहाँ जहाँ पर भी मैं जा रहा हूँ घास कटते जा रही है, शायद इस एंगल से समझ आएगा। ये देखो प्रॉपर रास्ता बन जाएगा। फाइनली भाई थोड़ी सी खुशी हुई। ओ मुर्गी मुर्गी हट जा हट जा, अभी भाई साहब चिकन बन जाता अभी तो दो मिनट के अंदर, वो भी एकदम मस्त कटा हुआ फ्रेश। लेट्स गो. फाइनली हम लोग उस जमीन पर पहुंच चुके हैं। भाई मौसम तो ऐसा हो गया, जगह नहीं पहचान में आ रही है मेरे को कि ये वही है या फिर दूसरी है। बाकी ठीक है, यहाँ पर बहुत सारी घास है तो इन सभी घास को मैं उड़ा डालता हूँ फटाफट से। इधर भी बहुत सारी घास है तो ये भी मेरे को सारी की सारी पूरी की पूरी काटनी है। यहाँ पर भी बहुत सारी ग्रास है, ये भी सारी की सारी कट कर देता हूँ मैं फटाफट से। ऑलमोस्ट उस एरिया की मैंने ग्रास काट दिया जिस एरिया पे मेरे को वो बनाना है। आ, मुझे लग ही रहा था कि थोड़ी देर में बहुत भयंकर बारिश होने वाली है और बारिश स्टार्ट हो गई है। दोपहर के चार बजे है, बारिश धूप सब चली गई भाई। भैया ऐसा ना हो कि बारिश हुई है घास दोबारा उग जाए भैंस की टांग। वैसे इतनी तेज भी ग्रो नहीं होगी बट ठीक है, मैं थोड़ा कट करके ना एरिया को साफ कर ही देता हूँ यहाँ पर। जब तक ये सब काम तो मैं निपटा ही सकता हूँ एटलीस्ट। यहाँ पर छोटे छोटे भी बहुत सारे फालतू के पेड़ उग गए हैं, इसे काट देता हूँ। डिफोरेस्टेशन टाइम, लेट्स गो. सारे पेड़ कटेंगे, तेरी भैंस की निकल यहाँ से। तू इधर आ और तू भी कट। यार पूरे में ना बहुत ज्यादा लकड़ियां ये बिखर रखी है, तो एक काम करता हूँ इसको मैं एक जगह इकट्ठी कर देता हूँ। तो मैं क्या कर रहा हूँ, जितनी भी लकड़ियां ना उन सबको यहाँ पर रखवा दे रहा हूँ। मतलब बिखरी रहती है ना हर जगह, ऐसे अच्छी सी नहीं लगती, तो जितनी भी है। ओ फाइनली भाई बारिश खत्म हो गई और एकदम अचानक से ही धूप निकल गई। नाइस। तो हाँ ठीक है, मैं ये कह रहा था कि लकड़ियां सारी ना मैंने एक तरफ इकट्ठी कर दिया है। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल शाम के छह बज चुके हैं, बारिश अभी अभी खत्म हुई है और सूरज पहाड़ों के पीछे चला गया भाई। ये देख रहे हो शेडो किस तरीके से आ रही है भाई। इतना भी कुछ रियलिस्टिक मत बनाया करो यार गेम में। छी यार, अब दोबारा से अंधेरा हो गया और अंधेरे में मेरा काम करने का मन नहीं करता। बाकी हाँ ठीक है, मैंने क्या क्या ना काम निपटाया ना, जितनी लकड़ियां उन सबको एक तरफ इकट्ठा कर दिया, थोड़ी सी यहाँ पर है थोड़ी थोड़ी सामने है, ये बीच बीच में पड़ी है, इसको भी पीछे लेकर चलते हैं। ऑल राइट गाइस, तो अभी एरिया अच्छा खासा साफ हो चुका है, बट अभी अभी मैंने नोटिस करा कि इस एरिया पे थोड़ी बहुत ग्रास रह गई है, तो फटाफट से उसे भी कट कर देते हैं। थोड़ी देर में अंधेरा होने वाला है, तो आठ बजे हम लोग चलकर सोएंगे और नेक्स्ट मॉर्निंग फटाफट से उठ के GREENHOUSE बनाना स्टार्ट करेंगे। और सबसे अच्छी बात गाइज ये है कि मेरे पास ना ढेर सारी लकड़ियां इकट्ठी हो चुकी है, तो मुझे मार्केट से नई वुड खरीदने नहीं जाना पड़ेगा। फिलहाल ये थोड़ी बहुत ग्रास रह गई थी और इसको भी मैंने एकदम बढ़िया तरीके से कट कर दिया है। चलो भाई सारा काम एकदम परफेक्ट है। फिलहाल के लिए मैं इस गाड़ी को ना यहीं पर छोड़ देता हूँ, इसका फ्यूल बहुत कम हो चुका है, मुझे इसमें कल फ्यूल भी लाके डालना होगा। ये कुछ कुछ मुर्गियां बाहर घूम रही है, चले अंदर चल। अंधेरा हो चुका है, रात में खो जाएगी, इसको पता भी नहीं चलेगा कहाँ चली गई है। ओ तेरी कितने सारे यहाँ पर अंडे हो चुके हैं, ये सारे मुझे रखने होंगे। बाकी ये दूसरी मुर्गी है, इसको भी मैं अंदर कर देता हूँ, इसको बंद करते हैं और चलते हैं सोने। Let's go. तो ये हम लोग आ चुके हैं अपने घर में और इस टाइम में पूरा हॉरर हाउस बना हुआ है। लाइट जलाओ यार, इतना अंधेरा नहीं पसंद। यहाँ का बिजली का बिल बचाने का जो लाइटें बंद है। Let's go, सारी लाइटें जला दी फटाफट से। अरे लैंप भी बंद हो रखे हैं यार। चलो भाई परफेक्ट, सारी लाइटें जला दी, फटाफट से सोते हैं। अब <laughs> बंदे सोने से पहले लाइटें बंद करते हैं। हम यहाँ पर उल्टा लाइटें जला रहे हैं। Good morning guys, next day हो चुका है। अब फटाफट से चलते हैं नीचे। भगवान प्लीज बारिश वाला मौसम मत देना आज। आज सच में भाई मेरे को ये वेदर बहुत प्यारा लगता है यार काम करते time. I mean real life में तो मुझे बारिश वाला मौसम ही पसंद है, बट गेम्स के अंदर एकदम सनी वेदर। या तो लास्ट डे हमने ये एरिया पूरा क्लियर करा था, देख रहे हो क्या सफाई से काम हुआ है। हाँ तो अभी मुझे सबसे पहले ना जाना है build मोड में और मुझे बनाना है GREENHOUSE. तो GREENHOUSE के लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पर चाहिए होगा वुड फाउंडेशन, जो कि हम लोग रखने वाले हैं नीचे। तो अभी मुझे GREENHOUSE की ज्यादा नॉलेज नहीं है, इसलिए मैं स्टार्टिंग में थोड़ा छोटा बनाऊंगा। अगर ये अच्छे से वर्क करता है, इसमें पेड़ पौधे मतलब वेजिटेबल्स उगते हैं, तो हम लोग बड़ा बनाएंगे। फिलहाल अभी मैं इसको थ्री बाय फोर का बनाने वाला हूँ। तो तीन मैंने सामने रख दिए, एक दो तीन पीछे, दो लेयर हो गई, तीसरी चौथी नहीं, हाँ अभी फोर हो चुके हैं यहाँ पर। थोड़ा सा बड़ा कर दूँ क्या, थोड़े ज़्यादा उग जाएंगे, कर देते हैं बड़ा, ठीक है। एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ, फिर पीछे की तरफ में एक दो, परफेक्ट। तो भी कुछ इतना बड़ा बनने वाला है, उसका बेस देख लो आप, कुछ इस टाइप का है। अभी गाइस ये ब्लूप्रिंट है, ये बस हमें दिख रहा है कि जो चीज़ है वो कुछ ऐसी बनने वाली है इस एरिया में। अभी जब तक इसमें हम लोग लकड़ियाँ नहीं लगाएंगे ओरिजिनल नहीं बनेगी। तो ब्लूप्रिंट में आगे काम करते हैं। सबसे पहले अब साइड में मैं लगाऊंगा वॉल। अब इसमें जो एरो आ रही है ना, दो ऑप्शन है कि जो आउटसाइड साइड है शायद से वो ये है, I think. मैं एक बार ना लगा के देखता हूँ इसे पूरा, एक यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे। यार कहीं ऐसा ना हो कि इंटीरियर साइड वो हो और आउटसाइड साइड ये हो। मेरे को लग रहा है कि मैंने शायद गलत लगा दी है, शायद मैंने ठीक ही लगाई है, तो इसे पूरा कंप्लीट करते हैं। गलत हुई तो तोड़ के दोबारा लगानी पड़ेगी और कुछ नहीं। एक यहाँ पे आएगा, एक इधर आएगा, और जो सेंटर वाला है इसके अंदर लगाऊंगा मैं गेट। भैया एंट्री भी तो करनी है, तो ये लग गया गेट और इस गेट के पास आएगा ये वाला डोर। तो इतना काम अपना कंप्लीट हो चुका है, कुछ इस टाइप का अपना दिखेगा GREENHOUSE. अब GREENHOUSE का जो टॉप है मुझे वो बनाना है। तो टॉप के लिए अपने पास क्या क्या आइटम है, एक तो ये कॉर्नर वाला आइटम है एंड एक है ये एल वाला ट्रायंगल वॉल। ये शायद से मेरे को, ओ वेट, अभी मैं आगे का काम तभी कर पाऊंगा जब मैं बेस कंप्लीट करूंगा। मतलब अभी भी कर सकता हूँ, बट ऐसे कूद कूद के लगाने पड़ेंगे तो वो बेकार है। फिलहाल अपने पास एक ये गाड़ी है, आ, इस गाड़ी को मुझे घसीट के वहां ले जाना है क्योंकि इसके अंदर ना ढेर सारी लकड़ियां हैं। आ, इसको घसीटने के लिए क्या मेरी ये ग्रास कटर वाली गाड़ी कर सकती है? इसके पीछे हुक है क्या? यार देखो हुक तो इसके पीछे दिख रहा है मेरे को, पता नहीं इसके अंदर इतनी ताकत है या फिर नहीं। लेकर आता हूँ वहां से। अगर इसने ये काम कर दिया ना तो समझ लो अपना पैसा वसूल हो गया भाई। दिखा दे भाई आज तू दिखा दे करके मान जाऊंगा। चल तो ये मैं इसको लेकर आ गया हूँ यहाँ पे। कर दे भाई, कर दे, कर दे, कर दे प्लीज। आया ऑप्शन ही नहीं आया भाई, छी यार। कर दे, कर दे, कर दे, कर दे। अबे यार छी, इसमें वैसे भी फ्यूल लेने का यहाँ से घटिया गाड़ी। ये ट्रक के पीछे भी हुक का ऑप्शन नहीं है आई थिंक अभी सामने मुझे अपने गैराज से कोई दूसरी गाड़ी लेकर आनी पड़ेगी जो ये कर सके। ओके तो मेरे पास यहाँ पर एक ये सेडान है, ये तो किसी काम की नहीं है। ये पिकअप व्हीकल काम कर सकती है। मे, मेरी एटीवी कहाँ गई यार? एटीवी यार याद नहीं आ रही शायद से वो मैंने ना कहीं तो खड़ी कर दी है। मैं भूल गया उसे कहीं पे पार्क करके यार। <laughs> कोई बात नहीं इसको लेकर चलते हैं। इसके पीछे तो हुक है ना ये इससे काम हो जाएगा। बट हाँ यार जो भी हो मुझे अपनी एटीवी व्हीकल ढूंढनी है यार वो हेलो ये कितनी फास्ट कार है यार, मैं इसको क्यों नहीं यूज़ करता हूँ? भाई साहब, ये तो गजब आइटम है। परफेक्ट तो इससे मैंने इस ट्रेलर को कनेक्ट करा दिया है। अब इसको घुमा के लेकर चलते हो। भाई नेक्स्ट लेवल यार, ऐसी गाड़ी चाहिए। चलो भाई तो अभी मैं इसे एकदम घसीट के यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। बस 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 भैया, इतना भी आगे नहीं जाना था, थोड़ा पीछे हो। बढ़िया। अब यहाँ से निकलते हैं, यहाँ से मुझे लकड़ियाँ उठानी है और इसके अंदर लगानी है। पहले लगेगी बेस में तो बड़ी बड़ी उठाता हूँ सीधा। ये कंप्लीट हो गया, इधर लगाया। तो मुझे कुछ इस तरीके से इन सभी को कंप्लीट करना है। अब देखो मैं इसके ऊपर ऐसे चढ़ सकता हूँ, ये प्रॉपर बन गया। पहले सारा बेस कंप्लीट करते हैं, फिर ऊपर की वॉल करेंगे। काम करता हूँ, पहले ना सारी अनलोड करवा देता हूँ, इसके ऊपर से उठाने में दिक्कत हो रही है। चलो बढ़िया, अब बस इसे यहाँ पर लगाना है। आई थिंक सारा काम कंप्लीट हो गया है, बस मेरे को एक यहाँ लगाना है, थोड़ा सा यहाँ पे लगाना है। इसके अंदर दो और लगेंगे और ये कंप्लीट हो जाएगा। परफेक्ट तो ये दो लाया, ये यहाँ पे लगा दिए, डन। थोड़ा सा यहाँ पे लगा देता हूँ। अब देखो गाइस सीन कुछ ऐसा है ना, ये जो ऊपर वाली वॉल्स है ना, इसको मैं कंप्लीट नहीं कर पाऊँगा। मतलब बताता हूँ क्यों। जैसे ये देखो, ये है, इसको चाहिए तीन वुड दो ग्लास। अब मैंने इसे वुड दे दी, तीन वुड तो चली गई, बट जो दो ग्लास है ना वो मेरे को देने पड़ेंगे और तभी ये पूरा बनेगा। तो दो ग्लास मेरे को लेकर आने पड़ेंगे, शायद हार्डवेयर स्टोर पे मिल जाएँगे। बट सोच रहा हूँ ग्लास लेने जाने से पहले ना मैं ये ऊपर का भी कंप्लीट कर देता हूँ ताकि मुझे पता चल जाए कि कितने ग्लास लाने हैं टोटल। तो ये जो GREENHOUSE रूफ है ना, ये ऐसे लगेगी इस साइड पे, ये देख रहे हो कुछ इस टाइप की। इसको यहाँ यहाँ लगा देते हैं, ये लगाई यहाँ पे, रोटेट करा इसे। यार देखो एक चीज नहीं समझ आई, ये इस साइड तो लग गई, ओ इस साइड भी लग गई, नाइस। और बारिश भाई क्या हो गया भाई, डेली का डेली का सीन हो रखा है यार, ये बारिश का कभी भी आ जाती है। अब मेरे को ना यार एकदम एक फ्लैट रूफ चाहिए यार, वो नहीं मिल रही, प्रॉब्लम हो जाएगी सच में। यहाँ पर ये क्या है, green house large crop, green house triangle roof, ठीक है। तो भी मुझे ट्रायंगल रूफ ही लेनी पड़ेगी, जो कि कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पर लगा पाऊँगा। यहाँ पर भी ये लग जाएगी और एक ये लास्ट पीस लगाना है मुझे यहाँ पे, परफेक्ट। थोड़ी साइड से ये ओपन है तो उसके लिए मुझे यहाँ पर इसे कवर करना होगा, ये यहाँ लगा के और इसको यहाँ पे लगा के, सेम टू सेम इस साइड भी ऐसे ही करना है, यहाँ पे लगाना है एंड एक लगाना है यहाँ। और वेट ये क्या रह गया, इधर एक साइड रह गई थी तो ये भी कवर कर दिया। अब यहाँ पर बीच में कैसे होगा यार, आ, बीच का एरिया तो खाली रह जाएगा शायद, ये लग जाना चाहिए। वेट मुझे पहले ना कुछ लाना पड़ेगा, ये डब्बा लेकर जाता हूँ, मेरे को किसी चीज पे ना चढ़ना पड़ेगा। इस डब्बे को रखते हैं यहाँ पे, दो डब्बे लेकर चलता हूँ, थोड़ी हाइट बना के ना ऊपर चढ़ूँगा पहले। या तो अब चढ़ते हैं इसके ऊपर और अब मैं लगाता हूँ इसे, इस हाइट नहीं जा रही थी यार, पहले वॉल लगा देता हूँ यहाँ पर, अब ऊपर वाला लग जाएगा। ये है वो ट्रायंगल, प्लीज फिट हो जा, नाइस। तो कुछ इस टाइप से कंप्लीट हो गए, काफी सही बना यार। सेम टू सेम इस साइड पर भी मेरे को क्या करना है, पहले नीचे लगानी है वॉल कुछ इस टाइप से, अब इसके ऊपर लगाना है वो ट्रायंगल वाला। अरे यार बुक को क्या हो जाता है, परफेक्ट। तो फाइनली अपनी GREENHOUSE का ब्लू प्रिंट पूरा कंप्लीट हो गया है, मतलब नीचे का तो बेस भी कंप्लीट हो गया है और ऊपर की जो बाकी साइड्स है उसका ब्लूप्रिंट बन गया है। तो अब मुझे क्या करना है, इस सब के लिए पूरा सामान लेकर आना है और इसको पूरा कंप्लीट करना है। एटलीस्ट मेरे पास जितनी वुड है वो मैं यहाँ पर लगा के कंप्लीट करता हूँ। ऑल राइट, तो अभी फिलहाल जितने भी प्लैंक्स यहाँ पर लगाने थे ना वो मैंने सारे लगा दिए, बस इसके अंदर ग्लास लाके लगाने हैं। तो फटाफट से अपनी गाड़ी को लेकर चलते हैं। बट यार एक चीज का मुझे ध्यान रखना होगा, मेरे पास पैसे नहीं है। मैं ग्लास खरीदने जा तो रहा हूँ बट उसके लिए मेरे को रेट नहीं पता भैया ग्लास कितने के मिलते हैं। तो मैं बैकअप के लिए क्या कर रहा हूँ ना कि कुछ पिक को मार के मुझे थोड़ा बहुत खाना इकट्ठा कर लेते हैं भाई, जरूरी है मतलब। तो गाड़ी को यहीं पर मैं पार्क करता हूँ साइड में एकदम बढ़िया तरीके से, इससे उतरते हैं। गन निकाल देता हूँ अपनी फटाफट से। रीलोड है ना, चल भाई ए नंबर, ए, गोली क्यों नहीं चल रही? अच्छा रीलोड नहीं थी। सॉरी पिग, मेरे को भी पैसा चाहिए तो मेरे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। बाय। भक्का नहीं वो सारे के सारे, इधर आओ इधर आओ, इधर बेटा, निकल यहाँ से। और तू भी निकल। बच कैसे रहा है? एक गोली इसके अंदर अभी बची हुई है। आ, तेरा क्या होगा, चल तू भी निकल। और तू भी बहुत बड़ा हो गया, जगह घेर रहा है। अरे गाय आपके लग जाएगी। तू भी निकल और तू भी निकल, तू भी निकल। हाँ भाई तू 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 चल छोड़, तेरे को छोड़ दे, तू भी याद रखे। बाकी ठीक है, अभी जिनको मारा है मेरे को इन्हें ऐसे करना है और अभी फटाफट से इनसे, अरे हटो यार बहस की टांग, दिमाग खराब कर देते हैं अरे दौड़ दौड़ के। हाँ तो मैं ये कह रहा था जिनको भी मारा अभी फटाफट से इनको कूलर्स में भरते हैं और इन सबको मेरे को ले जाके बेचना है ताकि मेरे को पैसा मिले और पैसों से मैं ग्लास वगैरह खरीद के ले आऊँ अपने GREENHOUSE के लिए। तो जितने भी मारे हैं इन सबको इस कूलर में भर देता हूँ, बारह पीस रख सकता हूँ। और जो भरे वाले डब्बे हैं उसको मैं इस साइड रखूंगा और ये खाली वाले हैं सारे। मुर्गी के बहुत सारे अंडे पड़े थे यार, वो भी ले जाके बेच सकता हूँ, बट यार वो ज्यादा महंगे नहीं बिकते। चलो भाई ये भी रखो यहाँ पे, दूसरा डब्बा लाओ, ये भी रखो यहाँ पे, तीसरा डब्बा। ओ भाई बहुत सारा है भाई मीट तो। चलो भाई अभी बहुत सारे डब्बे मैंने यहाँ पर, इसमें मतलब मीट भर दिया है। और ये कौन है भाई, गाड़ी के नीचे आ गया भाई ये। चल कोई बात नहीं, एक मिला है इसमें, इस वाले डब्बे में एक की जगह है, <laughs> इसको रखो। वैसे मैं सोच रहा हूँ यार पूरा ये ट्रेलर ले जाने के बजाय बस मैं ये छोटी वाली गाड़ी ले जाता हूँ ना यार, उसके साथ ना गाड़ी को चलाने में बहुत दिक्कत होती है। मैं चला लेता हूँ बट ऐसे स्पीड में चलाने में मजा आता है और स्पीड में फिर सही से चलती नहीं है। <clears throat> डिसबैलेंस होने के बहुत चांसेस हो जाते हैं। और ये इसको खोलो पे जगह नहीं हो रही। चलो तो सारे के सारे डब्बे यहाँ पर लोड करा दिए, एक के ऊपर भी एक रख सकता हूँ मैं। परफेक्ट। मौसम दोबारा खराब हुआ या फिर शाम, अभी तो तीन ही बज रहे हैं भाई, दोबारा मौसम खराब हो गया, छी यार। बट ठीक है, गाड़ी के अंदर बहुत सारा सामान लोड हो चुका है, गाड़ी सुपर फास्ट है। फटाफट से हम लोग चलते हैं सबसे पहले बेस्ट बर्गर, वहां पर उनको ले जाकर उस रेस्टोरेंट में सारा का सारा मीट बेच देते हैं। अरे अरे आराम से आराम से भाई। फिर उसके बाद चलेंगे हार्डवेयर स्टोर पर ग्लास खरीदने के लिए। भाई ये गाड़ी फास्ट तो चलती है बट शायद से थोड़ा पेट्रोल भी ज्यादा पी रही है, मेरे को ऐसा लग रहा है। एक बार पेट्रोल पंप भी जाना पड़ सकता है भाई इस गाड़ी के अंदर फ्यूल डलवाने के लिए। फिलहाल मैं यहाँ पर आ गया हूँ, गाड़ी को यहीं पर छोड़ते हैं, जल्दी से चलते हैं हम लोग अंदर। और मेरे को बेचना है सामान गिरा आया क्या इसमें? Yes, sell all, three thousand dollar मिल गए। नाइस भाई, कमाई ऐसे हो तो फिर मजा आ जाता है यार काम करने में। बेचारे पांच छह पिक्स को मैंने मारा और सारा मीट लोड करा दिया गाड़ी में, और सीधा एकदम अमीरी आई है भाई झटके से। बाकी ठीक है, अभी मैं हार्डवेयर स्टोर पे पहुंच चुका हूँ और मुझे ना यार थोड़ी बहुत प्लैंक्स और चाहिए, बट रहने देता हूँ यार, प्लैंक्स नहीं खरीद रहा मैं अभी। यहाँ पर थोड़े पुराने खरीदे हुए पड़े हैं, ये उठा लूंगा, नए नहीं खरीदने वाला। अपने पास बहुत सारी वुड है यार, उसका भी यूज करना है। तो मुझे यहाँ से ग्लास खरीदने और हंड्रेड डॉलर के ट्वेंटी ग्लास पीस मिल रहे हैं। मुझे पता नहीं मेरे को कितने चाहिए, मैंने कुछ ऐसा काउंट नहीं करा, बट इतना पता था कि एक वॉल पे तीन लग रहे हैं और वॉल के साथ साथ ऊपर की जो रूफ है उस पर भी लगेंगे। तो खरीद लेता हूँ यार ज्यादा। अगर मैं दस खरीदूंगा वन थाउजेंड डॉलर जाएंगे और दो सौ ग्लास आ जाएंगे, शायद दो सौ में हो जाएगा। तो दस डब्बे खरीद लिए मैंने ग्लास के, एक डब्बे में ट्वेंटी पीस थे। अब इनको लोड कराना है मुझे अपनी गाड़ी पे, बट यार जगह नहीं है यार। कोई बात नहीं, इन डब्बों को मैं यहीं पर साइड में लोड करवा देता हूँ, इन्हें कभी बाद में आके उठा लूंगा। बाद में किसी दिन ना मैं पैदल आऊंगा, क्योंकि मेरे को ये गाड़ी भी लेकर जानी है और उसी टाइम हम लोग इन डब्बों को और इन प्लैंक्स वगैरह को ले जाएंगे। फिलहाल अभी ये जो ग्लास खरीदे हैं इनको यहाँ पे रखते हैं। भाई गेन के रखूंगा, कम ज्यादा तो नहीं दे दिया उसने। भाई ग्लास तो यार बहुत सारे आ गए हैं गाड़ी में सच में। <clears throat> थोड़े से प्लैंक्स भी रखवा लेता हूँ। चलो भाई बढ़िया हो गया, ढेर सारा सामान आ गया अपनी इस गाड़ी में। इसको फटाफट से अब लेकर चलते हैं फुल स्पीड में वापस अपने रेंच पे आगे का काम कंटिन्यू करने के लिए। हाँ, और जैसा कि मैं कह रहा था यार, मेरे को ना फ्यूल भी भरवाना है, और फ्यूल भरवाने के साथ साथ एक काम और करना है, उसके लिए गाड़ी पहले पीछे लेकर चलता हूँ। मैं सोच रहा हूँ ना एक फ्यूल टैंक खरीद लेता हूँ, क्योंकि जो वो मशीन चलाऊंगा ना मैं लकड़ी काटने वाली, उसके अंदर भी फ्यूल डलता है। तो फ्यूल डालने के लिए मेरे पास ये जेरी कैन होना चाहिए ना, दो खरीद लेते हैं। लाओ भाई दो जेरी कैन दो। जेरी कैन ये रहे डब्बे, इसको उठा के रखवा देता हूँ इसके ऊपर। ये रहा दूसरे वाला, तू भी आ, इसको पीछे पीछे रखवा देता हूँ, ऊपर अच्छे नहीं लग रहे, पीछे सही है। चलो भाई गाड़ी में बैठो यार, मस्त गाड़ी है यार, इसके अंदर भी ढेर सारा सामान आ जाता है। मतलब अच्छी तो बाकी गाड़ियां भी है, बट ये स्पीड के साथ बहुत बेस्ट है यार। ये वाला जो रास्ता है सीधा गैस स्टेशन के लिए जाता है, एकदम स्ट्रेट जाना है और बीच में ही आ जाता है वो तो। ये देख रहे हो भाई फिफ्टी की स्पीड पे ये गाड़ी ऐसे पहुंच जा रही है चुटकियों में। अरे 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 आराम से यार, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। और मैं बातों बातों में गलत आ गया, इधर नहीं जाना गैस स्टेशन के लिए। तो फाइनली गैस स्टेशन पे पहुंचने वाले हैं भैया। इस गाड़ी में एक नुकसान भी है, तेज तो चलती है, अगर गलत रास्ते पे जाओगे तो बहुत तेज बहुत गलत पहुंच जाओगे। तो वही सीन मेरे साथ हो गया, इसलिए ज्यादा ही टाइम लग गया। बाकी ठीक है भाई, रास्ते भी बहुत खराब है यहाँ के। सबसे पहले तो इसको लेके ना मैं गाड़ी में फ्यूल डालता हूँ। पहले गाड़ी को फुल करो भैया फटाफट से। गाड़ी के बाद इस वाले गैस कैन में, गाड़ी में फुल हो गया है ना, यस। इस वाले जेरी कैन में भी हो गया। अब इससे निकाल कर इस वाले जेरी कैन में स्टार्ट कर दो। चलो थैंक यू. अब फ्यूल की कमी तो बिल्कुल भी नहीं होगी। अब फटाफट से निकलते हैं अपने रेंज के लिए। अंधेरा होने वाला है यार थोड़ी देर में, लाइटें जला लेता हूँ गाड़ी की। वैसे भी अब यहाँ से एकदम सीधा ही जाना है, तो रास्ता भूलने की तो टेंशन है नहीं। लेट्स गो। तो सामान लेकर मैं वापस से रेंज पे पहुंच चुका हूँ, और शायद मुझे एक बार ही ना और चलकर सो जाना चाहिए ताकि नेक्स्ट डे हो जाए। इतने अंधेरे में यार क्या ही काम करूंगा मैं। चलते हैं घर में और फटाफट से चल के टीवी देखते हुए। टीवी किस कमरे में है मेरा? इधर है टीवी। अरे टीवी था यार मेरे घर में, एक सेकेंड। टीवी टीवी, अबे एक सेकंड यार, घर में टीवी था यार, बहुत बढ़िया। लैंप जलाओ भाई, टीवी नहीं दिख रहा कहाँ गया। बत्ती बत्ती सारी बंद हो रखी है। इसको देखो, अबे पागल मुर्गी यहाँ क्या कर रही है देखना है, सिर्फ चार अंडे दे दिए उसके अंदर बर्तन में, सीधा सीधा कह रही है ऑमलेट बनाओ भाई इस अंडे का। और भाई यहाँ पर ये पॉट ही अलग कर रखे, छी बाहर निकल कर से पागल, पता नहीं कहाँ से घुस गई यार ये। हाँ टीवी याद आ गया मुझे, इस वाले कमरे में, ये देखो ये रहा, घटिया टीवी है थोड़ा, बट ऐसी टाइम पास है। बहुत सारे चैनल्स भी आते हैं इसके अंदर, ये देखो इस पे गाड़ी की, इसमें बस ऐड आती है, देख रहे हो यहाँ पे घरों की ऐड चल रही है, इधर गाड़ी वाले की ऐड चल रही है। मैं सोने जा रहा हूँ भाई, सोने जा रहा हूँ। गुड मॉर्निंग, नेक्स्ट डे हो चुका है और आज फाइनल डे है। आज मैं सारा काम निपटा दूंगा, ग्रीन हाउस भी कंप्लीट कर दूंगा, उसके अंदर वेजिटेबल्स भी ला के लगा दूंगा और उसे ग्रो भी कर दूंगा। सबसे पहले तो गाड़ी लेकर चलते हैं। बोल बहुत कुछ दिया, देखते हैं कर पाता हूँ या फिर नहीं। बट मेरा पूरा टारगेट है यार आज के दिन का। आज वैसे भी कहीं जाना नहीं पड़ेगा, जब भी कहीं ट्रैवल करना पड़ता है ना, मतलब कुछ लेने जाना होता है तो बहुत ज्यादा टाइम खराब हो जाता है। तो ठीक है, यहाँ पर ये देखो, इससे जैसे जैसे मैं लगा रहा हूँ ग्लास, ये कंप्लीट होता जा रहा है, परफेक्ट। <clears throat> और एक में टोटल ट्वेंटी पीस है, तो बार बार चक्कर भी नहीं काटने पड़ेंगे भाई। एक ही डब्बे में कितने सारे लग गए यार। मैं तो फिर बहुत ज्यादा ग्लास खरीद के ले आऊँ, आगे भी काम आएंगे वो। बढ़िया हो गया भाई ये तो बहुत ज्यादा। इसके अंदर ग्लास लगाना है और वुड प्लैंक लगाने हैं, तो वुड प्लैंक लगा देता हूँ, गेट भी बन जाएगा। लो भाई, यहाँ पर ऊपर चढ़ने में बहुत दिक्कत होगी, तो सीढ़ी या फिर कुछ रैंप बना देता हूँ। यहाँ पर दो तीन टाइप की चीजें हैं। ये तो स्टेयर्स है, मेरा प्लान है रैंप का, वुड फाउंडेशन रैंप। इसको बना सकता हूँ, शायद से गाड़ी हटानी पड़ेगी बस। थोड़ा सा गाड़ी को आगे कर देता हूँ, बढ़िया, बस बस बस, ज्यादा नहीं। अब बना के देखता हूँ, रैंप बढ़िया बन गया। इसके अंदर लकड़ी लगानी है बस, ये कंप्लीट हो जाएगा। ये उठाई लकड़ी, ये लगा दी, बढ़िया हो गया। हाँ तो अभी ग्लास लेते हैं ऊपर वालों में। ओ वेट, ऊपर प्लैंक्स नहीं लगे हैं अभी तो। तो अभी ऊपर सब में प्लैंक्स भी मेरे को लगाने हैं, तो मैं थोड़े बहुत तो ले आया था वहां से उठा के, बट अभी मुझे बाकी में काट काट के लगाने पड़ेंगे। कोई नहीं, अपने पास दो दो गैस कैन है। चलो भाई अभी एक काम करते हैं, फटाफट से अपने पास दो कटर मशीन है ना, उसको लेकर आते हैं। और थोड़े बहुत प्लैंक कैन मैंने इधर उधर फेंके भी हुए हैं, इसको भी कूद कूद के लगा देता हूँ। तो यहाँ पर अपने पास ये दोनों मशीन है भाई, इसको लेकर चलते हैं। तो चलो भाई अभी मैं दोनों मशीन के डब्बे लेकर आ चुका हूँ एक ही बार में, मतलब ऐसे उछालता उछालता ले आया दोनों को, क्योंकि मैं एक बार में दो नहीं पकड़ सकता। तो बस इनको यहाँ पर सेटअप करते हैं। एक लगाया यहाँ पे, दूसरा भी एकदम इसके बगल में लगाता हूँ। और यार लकड़ियाँ भी लानी पड़ेगी वहां से, कोई बात नहीं, ऐसी लकड़ियों को भी उछालते उछालते ले आते हैं, एक बार में बहुत सारी आ जाएगी इस तरीके से। आ, मशीनों को ही थोड़ा सा पास कर लूंगा तो ज़्यादा टाइम बचेगा वैसे। अब इसके अंदर फ्यूल डालना है क्या? अभी ये तो इलेक्ट्रिक लग रही है यार। आ, फ्यूल कहाँ से डलेगा इसमें? यार एक सेकेंड यार, मेरे को ऐसा लग रहा है कोई अपडेट आया है जिसमें चेंज हो गए हैं थोड़ी। इसमें फ्यूल डलता था, मेरे को अच्छे से याद है यार। देखो यार, मैं जैसे इस पे लकड़ी काटने के लिए रख रहा हूँ ना, एक एरर आ रहा है कि sawmill fuel tank is empty. अब मेरे पास फ्यूल का पूरा ये जेरी कैन है, मैं इसके अंदर कैसे भरूँ? थिंक कुछ तो है जो मैं मिस कर रहा हूँ। मेरे को इतना याद आ रहा है कि पहले ना गाइस एक जनरेटर हुआ करता था, वो अभी मिसिंग है। अब वो जनरेटर मुझे शायद खरीद के लाना पड़ेगा यार। दोबारा से एक बार ही चलते हैं। पहले तो ये जितने भी ग्लास है ना, मैं इसको लगा देता हूँ, फिर एक्स्ट्रा सामान लेकर आएंगे। मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैं जितनी भी लकड़ी है उन्हें काट काट के उनसे प्लैंक्स बना के सारा काम खत्म कर दूंगा, बट अभी वो मशीन ही नहीं चल रही है काटने वाली। ठीक है, फिर तो शायद से मुझे बस जनरेटर ही खरीद के लाना है। जल्दी से गाड़ी स्टार्ट करते हैं और लेकर इसे चलते हैं। ओ वेट, थोड़े बहुत प्लैंक्स यहाँ पर पड़े हैं, बट इतने से कुछ नहीं होगा यार। Let's go. तो मैं पहुंच चुका हूँ हार्डवेयर स्टोर पे और अभी चलकर देखते हैं कि जनरेटर कितने का है। कितने का छोड़ो, पहले पता तो चले मिलता भी है या फिर नहीं। मैं तो ऐसे ही आ गया, मेरे को लग रहा है कि मिलता होगा। ये ये देखो, ये देखो, ये ही मेरे को चाहिए। जनरेटर, जनरेटर बिक रहा है क्या? जनरेटर पहले तो नहीं लेना पड़ता था यार। भाई बहुत सारी चीजें आ गई है भाई यहाँ पर। Sunflower seed, corn seed, wheat seed, या हार्वेस्टिंग के कितने सारे ट्रेलर है भाई, बहुत कुछ है। ये क्रिसमस के लिए फायर वर्क पैक भी आया भाई, एक खरीद के देखते हैं। बट हाँ जो भी है, लकड़ी काटने के लिए मुझे जनरेटर नहीं मिला है, तो मैं डायरेक्ट शॉर्टकट यूज कर रहा हूँ, यहीं से प्लैंक्स खरीद लेते हैं। ठीक है, इसके पास, इसके अलावा मेरे पास अभी कोई ऑप्शन नहीं है। तो बीस प्लैंक्स मैंने ले लिए, चलो इतने में अपना काम प्यार से हो जाएगा भाई। ढक्कन खोलो, पीछे का सारा लोड कराओ। अबे पागल है क्या, ये कहाँ आ गया? दुकान से सामान तो नहीं चुराने आए। चलो भाई बहुत सारी वुड्स हो गई है, इतने में कंप्लीट हो जाना चाहिए। I don't know guys कि भी दोनों मशीन्स क्यों नहीं वर्क कर रही है। मुझे इतना समझ आ रहा है कि यहाँ पर ना कोई ना कोई चीज़ अटैच होएगी, शायद से कोई जनरेटर अटैच होएगा और उस जनरेटर के अंदर मैं फ्यूल डाल सकता हूँ जैसा पहले होता था। बट uh, अभी तो फिलहाल ये वर्क नहीं कर रही और मुझे कोई आइडिया नहीं कि जनरेटर कहाँ पे मिलेगा। हो सकता है कि हार्डवेयर स्टोर पे मिल जाए। तो एक काम करते हैं, लकड़ियां तो मेरे को अब चाहिए ही, प्लैंक्स वगैरह, तो सीधा चलते हैं हार्डवेयर स्टोर पे और वहां से लेकर आते हैं कुछ प्लैंक्स को। बट जाने से पहले मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना ये जितने भी ग्लास है ना इन सबको तो मैं लगा ही देता हूँ ना यहाँ पे, इसका एटलीस्ट काम खत्म हो जाए। चलो तो अभी मस्त एकदम हर तरफ ग्लास लग गए हैं और ये जो बाकी ग्लास के पैकेट्स है इसको उतार के यहाँ रख देता हूँ। डन। तो मैंने अपनी गाड़ी को पूरा खाली कर दिया है। अब चलते हैं सीधा हार्डवेयर स्टोर पे एक जनरेटर खरीदने के लिए। अगर जनरेटर मिलता है तो लेकर आ जाऊंगा। ये सारी जो लकड़ियां पड़ी है ना इसी को काट के हम लोग प्लैंक बना लेंगे, और अगर नहीं मिलता तो, तो अपने पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, मेरे को डायरेक्ट प्लैंक ही खरीद के लाने पड़ेंगे। बट गाइस जहां तक मुझे याद आ रहा है ना, पहले शायद इन मशीन के अंदर डायरेक्ट फ्यूल डल जाता था और अलग से ऐसे किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ती थी। बट ठीक है, हो सकता है कि कोई अपडेट आया हो जिसके अंदर काफी सारी चीजें चेंज हुई हो, तो इसलिए ऐसा हो रहा है। फिलहाल अभी मैं हार्डवेयर स्टोर पे पहुंच चुका हूँ, फटाफट से चल के कुछ प्लैंक्स खरीदते हैं। Let's go. तो ये मैं अपनी गाड़ी यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। अब फटाफट से चलते हैं अंदर और मैं देखता हूँ जनरेटर यहाँ पर है या फिर ओए ये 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 मेरे को ये चाहिए। मैं इसे कैसे परचेस कर सकता हूँ यार? यहाँ पे पड़ा हुआ है, इससे अपना काम हो जाएगा। इसी के अंदर फ्यूल डलता है और वो फ्यूल इस मशीन में चले जाता है। बट इसको बाय कैसे करूँ? यहाँ पर ऑप्शन है क्या? आ, ये देखो यहाँ पर प्लैंक्स है, मेटल प्लेट्स है और और क्या है यहाँ पर? मशीन तो है यहाँ पर, टेबल सॉ, सौ मिल कहाँ पर है? सौ मिल, सौ मिल, भाई वेट यार यहाँ पर नहीं है सौ मिल। काफी सारी नई नई चीजें आई हैं, sunflower header, cultivator, seeder, fertiliser trailer, harvest trailer, मतलब farming के लिए तो बहुत सारी चीजें आ गई हैं। बट जिस जनरेटर को लेने में यहाँ पर आया हूँ वो यहाँ नहीं है। एक बहुत बड़ा फ्यूल ट्रेलर भी है, मतलब जैसे मैं बार बार गैस स्टेशन पे नहीं जाना पड़ेगा, एक ही बार में वहां से भर के फ्यूल ले आओ। फिलहाल अभी मैं और कुछ नहीं कर रहा, यहाँ से ढेर सारे प्लैंक्स ले लेता हूँ। तो 16 प्लैंक्स का सेट मैंने यहाँ से ले लिया है पूरा। एंड थोड़ा दुख हो रहा है यार, अगर जनरेटर मिल जाता तो मैं लकड़ियां काट सकता था एकदम मस्त तरीके से। फिलहाल अभी इसी वाली गाड़ी का जो ट्रंक है ना, मैं इसे ओपन करता हूँ और यहाँ पर इन प्लैंक्स को रखवाते हैं। भाई छी यार, इसमें तो ज्यादा जगह भी नहीं है, शायद से एक बार में तीन ही जाएंगे कि चार आ जाएंगे। ठीक है भाई, मैं लकड़ियां भी ज्यादा नहीं ले आ सकता अभी, मैं मतलब ऐसे तीन की कॉलम में ही रख पा रहा हूँ। अब देखते हैं इन तीन रो में कितने कॉलम्स आ पाता है। भाई रुको, तीन रो पे तो रख पा रहा हूँ, अब इन तीन रो में कितने कॉलम में प्लैंक्स आएंगे वो देखता हूँ। मैंने अभी तीन कॉलम तो रख दिए हैं और एक और ऊपर आ रहा है। <clears throat> एंड I think अभी मैक्स लिमिट हो चुकी है, इसके ऊपर मैं नहीं रख पाऊंगा शायद से। यस, अभी और ऊपर मैं नहीं रख सकता। और इधर भी थोड़ा स्पेस है, यहाँ पर भी कुछ नहीं रख पाऊंगा। छी यार। और वैसे भी यार देखो, मुझे ना एक चक्कर तो और लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि अपनी ये वाली जो गाड़ी है ना ये यहाँ पर खड़ी हुई है, तो मैं पैदल आऊंगा और ये वाली गाड़ी को लेकर जाऊंगा। <clears throat> और यहाँ पर बहुत सारे कूलर्स वगैरह बहुत सारा सामान है, तो ये भी लेकर जाना है। बाकी ठीक है, ढेर सारे प्लैंक्स मैंने यहाँ से ले लिए और सामने एक बियर जा रहा है भाई, एक नहीं दो दो है भाई। वेट वेट, मैं अपना साइड से निकल रहा हूँ, मुझे पंगे नहीं लेने। और मैं गलत जा रहा था, सही है कि वेट मैं थोड़ा सा गलत जा रहा था, अपने घर का रास्ता इस तरफ है। I hope कि इतने प्लैंक्स में अपना काम हो जाए यार। मैं I hope कि इतने प्लैंक्स में अपना काम हो जाए यार, मेरा दोबारा मन नहीं है ऐसे मार्केट वार्केट जाने का। ऑल राइट, तो फाइनली हम लोग अपने रेंच पे वापस पहुंच चुके हैं। I hope कि इतने प्लैंक्स में अपना काम हो जाए। मेरा मन नहीं है भाई एक और चक्कर काटने का, क्योंकि बहुत टाइम वेस्ट होता है यार, फिर चीज बन नहीं पाती। आगे ठीक है, करते हैं इसे कंप्लीट। हो तो जाना चाहिए क्योंकि ऊपर वाली जो साइड है ना उसमें प्लैंक्स बहुत ही कम लग रहे हैं, देख रहे हो, बहुत कम नहीं यार, छह प्लैंक्स लग रहे हैं सीधा छह। ये देखो यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, बट टेंशन नहीं है, अपने पास बहुत सारे पड़े हुए हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर थोड़ा सा बचा है कि ये, ये और यहाँ पर भी बचे हैं, तीन बच चुके हैं। दोबारा से लग रहा है बारिश होने वाली है भाई, गलत वाली। ऊपर लगाने हैं बस, ऊपर प्लैंक्स और ग्लास दोनों लगाने हैं। वैसे ग्लास की तो कमी नहीं है, प्लैंक्स का ही टेंशन है कि हो पाएगा या फिर नहीं, क्योंकि सबके अंदर छह छह लगने हैं और एक सेट में टोटल आठ होते हैं। तो यहाँ पर तो प्लैंक हो गए, इधर भी हो गया, इधर छह लगने हैं। I think हो जाएगा, हो जाएगा। इधर लगा और इधर भी लगा दिया। भाई प्लैंक्स खत्म होने वाले हैं, शायद से ही होगा, अब, अब थोड़ा डाउट हो रहा है। ओ नहीं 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 गाइस, सारे के सारे हमने प्लैंक्स लगा दिए। फाइनली अपना GREENHOUSE अब कंप्लीट हो जाएगा। इसको रखो यहाँ पे। अब ग्लास का एक भरा हुआ पैकेट उठाते हैं और पूरे में ग्लास भर देता हूँ एकदम बढ़िया तरीके से। फाइनली गाइस अपना GREENHOUSE बन चुका है। ये वाली साइड रह गई है, यहाँ पर भी ग्लास और प्लैंक लगाने हैं। ला भाई तीन ही प्लैंक लगने हो गया। भाई कितनी ज्यादा खुशी हो रही है भाई, GREENHOUSE अब कह सकते हैं कि फाइनली कंप्लीट हो चुका है। देखो कुछ ऐसा दिख रहा है, हर तरफ इसमें ग्लास ही ग्लास है, ताकि जब सनलाइट आई तो सनलाइट भी इसे मिले। और इसे बंद रखना शायद जरूरी है ताकि एयर अंदर मतलब जाए। बट GREENHOUSE में चलो भाई ठीक है, अभी हमें लकड़ियां काटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बट हाँ, मुझे कोई आइडिया नहीं FARMING करते कैसे है, उसके लिए शायद से ना मुझे कुछ और चीजें build करनी है। तो ये है FARMING के लिए सामान जो मुझे चाहिए ना, वो ये है। ये देखो स्मॉल क्रॉप प्लॉट और ये है लार्ज क्रॉप प्लॉट। तो पहले लार्ज वाला देखते हैं, इसमें क्या है भाई। है, ये लार्ज है तो स्मॉल कैसा है? स्मॉल दिखाई, छी भाई ये क्रॉप प्लॉट तो बहुत छोटे छोटे हैं, इतने तो ऐसे पचास लग जाएंगे। मैं बहुत बड़ी लेवल पे FARMING कर सकता हूँ इसमें। अब इसे मैं यहाँ पर रखना स्टार्ट करता हूँ। इसके अंदर ना लकड़ियां लगनी है, ये उसी से कंप्लीट होंगे। तो यहाँ यहाँ थोड़ा थोड़ा गैप में रखता हूँ, सफाई से काम करेंगे भाई। दो दो हर जगह लगा देता हूँ एकदम बढ़िया तरीके से, दो यहाँ पे और दो यहाँ पे, हर एक विंडो के पास दो दो। तो यहाँ पर तो अच्छे से लग गया है। अब यार देखो इसके अंदर लकड़ियां लगनी है, तो मेरे पास प्लैंक्स सब कम पड़ी गए घुमा फिरा के। इसके अंदर अगर मैं ऐसे लगा दूं, ओ भाई 18 प्लैंक्स जाएंगे एक में। बाप रे बाप, इसके लिए तो जाना पड़ेगा भैया दोबारा शॉपिंग पे। वैसे पीछे थोड़े बहुत प्लैंक्स पड़े हैं, ऐसे लेकर चलता हूँ, एक कंप्लीट करके देखते हैं कि आखिरकार वो दिखता कैसा है। तो यहाँ पर अगर मैं इसे लगा दूं तो ओ वेट, ये काफी प्यारा दिख रहा है। ऑलराइट, तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट से चलते हैं प्लैंक्स खरीदने के लिए। बट वो खरीदने से पहले ना मुझे अपने इस ट्रेलर को भी खाली करना पड़ेगा यार, इसके अंदर बहुत सारे डब्बे पड़े हुए हैं। तो अपनी गाड़ी के अंदर तो अच्छा खासा फ्यूल है, बट यार मैंने ना अपने इस एरिया की पूरी बैंड बजा दी है, पेड़ काट काट के पूरे में लकड़ियां बिखेर रखी है। कोई नहीं यार, साफ सफाई करेंगे। किसी एक दिन मैं ऐसी वीडियो बनाऊंगा ना जिसके अंदर बस पूरी सफाई कर रहे हैं भाई, अपना कंटेंट का कंटेंट हो जाएगा और चीज की चीज अच्छी लगेगी। बाकी हर जगह ट्रेलर फेंके हुए हैं भाई इधर उधर। ठीक है, एक काम करता हूँ, यहाँ पर रोकता हूँ गाड़ी दो मिनट। अरे आराम से भैया, आराम से। हाँ तो ये वाला एरिया थोड़ा सा ठीक है, यहाँ पर सबको मैं अनलोड करा देता हूँ नीचे। चलो भाई पूरा रास्ता खाली। भाई लकड़ियां खरीद के लानी है तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। तो अभी अपना GREENHOUSE कंप्लीट हो चुका है, बट जहां पर मुझे क्रॉप्स ग्रो करनी है बस वो बनाना है।
उसके बाद अपनी भाई FARMING स्टार्ट होगी। मतलब काम तो बहुत सारा है यार। आराम से मैं लेकर चलता हूँ इस गाड़ी को अंदर और यहाँ पर मुझे इस ट्रेलर को लाकर पार्क करना है इधर एकदम बढ़िया तरीके से परफेक्ट। चलकर खरीदते हैं ढेर सारी लकड़ियां और उसे लोड कराते हैं। चालीस खरीद दी भाई सीधा, पता नहीं उतनी जगह होगी। अरे बाप रे तो बहुत सारी है। बट ट्रेलर भी भाई कोई छोटा नहीं है, बहुत बड़ा ट्रेलर है यार। ये जो सामान वामान का प्रॉब्लम है ना, खरीदने आना जाना, ये सब बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यार। मतलब ये प्रॉपर टाइम वेस्टिंग वाली प्रॉब्लम है। एक दिन मैं क्या करूंगा ना, इस हार्डवेयर स्टोर में जितना सामान है जितना भी है सारा ही खरीद के ले जाऊंगा और अपने ना रेंच के पीछे एक बड़ा सा स्टोर बना दूंगा, उसके अंदर सब कुछ रख डालूंगा भाई, वापस आने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। सही में यार बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है आने जाने में, सामान खरीदने में, लोड कराने में। चलो भाई अभी यहाँ से सारे प्लैंक्स मैंने ले लिया भाई, कितने सारे, अभी से वहां ले जाके उतारना भी है भाई। एकदम गलत लेवल रात हो रखी है और वहां पर तो भैया भालू तो बहुत सारे होते हैं, मैं जैसे तैसे बच के इधर आ गया, कोई रास्ते नहीं समझ आ रहे हैं लेकिन मेरे को। बट शायद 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 मैं अभी हाँ डीलरशिप पे हूँ, यानी आगे वाले कट पे जाके अपनी गाड़ी को लेफ्ट मोड़ना है। ओह फाइनली रेंच पे पहुंच गए भाई। मेरे को उम्मीद नहीं थी कि हम लोग पहुंच पाएंगे आज घर पे वापस। गुड मॉर्निंग भाई, अगला दिन हो चुका है, विश्वास नहीं हो रहा कि मैं जिंदा हूँ। चलो भाई गाड़ी खाए अपनी, इसकी लाइट क्यों चला रखी है? अच्छा रात में चलाई थी। ठीक है भाई, तो शायद से अपना लास्ट था हार्डवेयर स्टोर पे जाना, इसके बाद मुझे नहीं जाना पड़ेगा, मतलब आज की इस वीडियो में नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि लकड़ी मैं इतनी सारी ले आया हूँ ना कि अब भी नहीं कमी पड़ सकती भाई। अगर अब भी कमी पड़ गई तो विश्व, अरे अरे ओ भाई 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 आराम से आराम से, भैंस की टांग कहाँ जा रही है? ब्रेक ही तो नहीं मारी थी। एक सेकंड रुक बे, पीछे चल, बिना ब्रेक मारे मत उतरना यार। रुक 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 रुक, बढ़िया। लाओ भाई अब बस फटाफट से काम कंप्लीट कर दूं। पहले लकड़ी अंदर ले आता हूँ, एक काम करता हूँ, लोड कराओ अनलोड कराओ भैया, बहुत टाइम चले आता है यार इसमें तो। और ये है भी इतने सारे यार, भरते भरते ही टाइम जाएगा। गाइस एक बार को तो मेरे को लग रहा था कि मैं ज्यादा लकड़ियां लेकर आ गया हूँ, बट इस काम में इतने प्लैंक्स यूज हुए है कि पूरा ट्रेलर खाली हो गया है। फिलहाल मैंने इसे लगाया इस तरीके से कि सब में देखो दो दो बचे है, तो बस मेरे को ऐसे सब में दो दो लगाने हैं, दो दो कंप्लीट होते चले गए। क्योंकि अब देखो इतनी ज़्यादा लकड़ी इसलिए लगी क्योंकि ना एक में ही टोटल एटीन प्लैंक्स यूज हो रहे हैं, तो समझ रहे हो। और ये जो सेट है ना, पूरा आठ प्लैंक का सेट होता है, तो इसलिए इतनी सारी यहाँ पर वुड यूज़ हुई है। बट हाँ फाइनली हमने इसे कंप्लीट कर डाला भाई। अब जो ये फालतू की लकड़ी है ना, इसको मैं अभी फिलहाल के लिए तो बाहर रखवा देता हूँ। अब बस मेरे को क्रॉप्स लेकर आनी होगी जो कि मैं यहाँ पर ग्रो करूँगा। बट फाइनली अब आप लोग कह सकते हो कि अपना एक वर्किंग GREENHOUSE कंप्लीट हो गया है। अब क्रॉप्स मुझे कहाँ से लेकर आनी है वो सॉर्ट करते हैं, मतलब एक बार ही और जाना पड़ेगा। बट अभी GREENHOUSE बन गया और सच में बहुत ज़्यादा प्यारा दिख रहा है यार ये। अरे भैंस की क्या कर दिया मैंने, क्या फिल्म शूट हो रही है क्या भाई? खैर ठीक है, अभी फटाफट से हम लोग चलते हैं जनरल स्टोर पे, वहां से लेकर आते हैं सामान। मतलब वो सब चीजें मेरे को लेकर आनी है जो मैं यहाँ पर ग्रो करने वाला हूँ। देखते हैं कि कैसे ग्रो होएगी वो। बेसिकली आज हम लोग उस चीज की FARMING करने वाले हैं जो सारी चीजें GREENHOUSE के अंदर ग्रो होती है। मतलब हम लोग नॉर्मली सीड्स वगैरह नहीं उगाने वाले, उसकी तो FARMING हम लोग बाहर भी कर सकते हैं, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में करूंगा। खैर ठीक है, मैं आ चुका हूँ जनरल स्टोर में, परचेस करते हैं हमें जो जो चीजें चाहिए FARMING से रिलेटेड। ये सब है देखो, जैसे मैं टोमेटोज उगा सकता हूँ, स्ट्रॉबेरी उगा सकता हूँ, pumpkin, watermelon, cabbage, grape, bell pepper, pineapple, ये सारी चीजें मैं उगा सकता हूँ। Wheat seed, corn seed, sunflower, ये सब भी मैं उगा सकता हूँ, बट ये बाहर ही उग जाएंगे, इसको मतलब GREENHOUSE के अंदर उगाने की जरूरत नहीं है। अभी जो एक्स्ट्रा चीजें होती है जो कि FARMING में काम आती है वो फर्टिलाइजर, एग्रीकल्चर मेडिसिन। फर्टिलाइजर से तेज ग्रो होंगी सारी चीजें। एग्रीकल्चर मेडिसिन से शायद अगर कोई पौधा वगैरह खराब होने लग जाए तो हम लोग ये मेडिसिन डालकर उसे ठीक कर सकते हैं। कंपोस्टर ले लेता हूँ, स्प्रिंकलर ले लेता हूँ पानी डालने के लिए। I think बहुत सारी चीजें मैंने यहाँ से, अ, ऐड कर ली है। एक काम करता हूँ, इनकी क्वांटिटी दो दो कर देता हूँ क्योंकि मैंने बहुत बड़ा GREENHOUSE बनाया। कंपोस्टर एक ही ले रहा हूँ क्योंकि मेरे पास इसके लिए स्पेस भी नहीं है। मैंने सब कुछ परचेज कर लिया है, अब बस ऐसा ना हो कि मेरे पास गाड़ी में जगह की कमी होएगी। वेट, एक चीज़ मेरे को और लेनी है, कूलर, दो कूलर लेने पड़ेंगे। इसके अंदर मैं वो जितने भी ये पैकेट्स हैं ना, इसको अगर ऐसे एक एक करके मान लो ऐसे गाड़ी पे रखवाऊंगा तो, तो भैया बहुत टाइम चले जाएगा और जगह की भी दिक्कत होगी। तो इसलिए इन पैकेट्स को मैं ऐसे उठा लेता हूँ। और वेट, मैंने खाली पीली दो पैकेट खरीद लिए, एक ही पैकेट के अंदर दस दस सीड है। चलो कोई बात नहीं, बाद में वैसे भी काम आना ही है। तो जितने भी ये सीड्स के पैकेट्स हैं इसको उठा उठा के मैं कूलर में भरवा लूँ। भाई बहुत सारे फर्टिलाइजर्स तो नहीं खरीद लिए मैंने, पता चला इतने की जरूरत भी नहीं है। चलो भाई सब कुछ हो गया भाई, अब लेकर चलते हैं अपनी गाड़ी को। सारा FARMING का सामान मैंने परचेस कर लिया और अब मैं जा रहा हूँ मस्त एकदम FARMING करने के लिए। ऑल राइट गाइस, तो मैंने सारा का सारा FARMING का सामान खरीद के अपने ट्रक में भर लिया और मैं जा रहा हूँ मस्त GREENHOUSE FARMING करने के लिए। ओके गाइस, तो हम लोग पहुंच चुके हैं अपने GREENHOUSE पे। फटाफट से ट्रक को यहीं पर खड़े करते हैं। इसके अंदर बहुत सारी सीड्स है, तो दोनों डब्बों को उतार के ना मैं पहले यहाँ पे रखवा देता हूँ। ये यहाँ पे नहीं, एक काम करता हूँ ना, इसे अंदर रखवाता हूँ। ये भी यहाँ पे, इधर मैं एक काम करूंगा ना, एक कैबिनेट बना दूंगा, उसके अंदर सारा सामान रख देंगे, फर्टिलाइजर और जितनी भी चीजें हैं। एक ये फर्टिलाइजर का भी कैन लेकर लगा देते हैं, इसे यहाँ पर रखता हूँ फिलहाल के लिए। और एक स्प्रिंकलर ले आता हूँ, मुझे पता नहीं है सब कहाँ कैसे यूज होने वाले हैं, तो पहले अभी मैं सब कुछ समझूंगा। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं यहाँ से ये बेल पेपर सीड ले लूँ। बेल पेपर मुझे नहीं पता, तो एक काम करते हैं पहले ना ग्रेप या फिर वाटरमेलन लेते हैं। मान लेते हैं वाटरमेलन सीड मैंने ले ली। अगर मैं यहाँ पे वाटरमेलन, ओ मैं एक प्लॉट के अंदर दो दो उगा सकता हूं, तो इधर इधर और इधर इधर और यहाँ पे भी, इधर भी इधर भी इधर भी इधर भी, टोटल आठ प्लॉट पे मैंने वाटरमेलन लगा दिए हैं। अब यहाँ पर कैसे समझ आया कि ये उग रहा है या फिर नहीं उग रहा, क्योंकि हेल्थ पे एक टिक बना हुआ है। मेरे को इसके अंदर इस, ओ वेट, पानी डालना होगा ना पहले, तो इसको तो वापस रख देता हूँ मैं इसके अंदर, पुट इन। आ, ये उठाया पानी वाला, यहाँ पर अगर मैं रख दूँ इसे, प्लांट ऐसे होगा ये, yes, E to start watering, ये कर दी। No windmill in radius, oh wait, मुझे इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए था। मुझे इसके रेडियस में एक विंड मिल बनानी थी यार। तो अपनी ये जो विंड मिल है ना, सीन कुछ ऐसा हुआ है कि इसका जो रेडियस है, इसका रेडियस है सिर्फ और सिर्फ यहाँ तक का, ये लाइन दिख रही है। तो सीन कुछ ऐसा है कि अभी जो हमने वो हुक लगाया ना, तो उसमें पानी नहीं आने वाला, क्योंकि पानी सिर्फ इतने रेडियस में रहेगा। तो या तो मैं अभी टेम्पररी एक और विंड मिल बनाऊं, पता करूं विंड मिल बनती कितने के, मेरे को तो याद भी नहीं रेट। विंड मिल ये रही, जिसके लिए मेरे को वन फिफ्टी बस मेटल चाहिए। अरे ये पहले बता दे मेरे को, इसके पीछे ही बना देता हूँ एकदम। लो भाई ये रहा अपना farm और ये मैंने लगा दिया एक विंड मिल। वन फिफ्टी मेटल चाहिए ना, अभी ला रहा हूँ भाई। मेटल तो बहुत सारा पड़ा है मेरे पास, मतलब पड़ा होना चाहिए, मेरे को याद नहीं आ रहा। एक काम करता हूँ, जितने भी कैन है ना ये सारे उतार के यहाँ पर रख देता हूँ, क्योंकि वो मेटल लेकर आना है ना। काश यार पड़ा हो, मेरे को हार्डवेयर स्टोर नहीं जाना भैया, बैंड बच गई आज मेरी वहां पर, जा जाके जा जाके पूरा सुबह से वही चक्कर लगे जा रहे हैं। यहाँ पे पड़ा है मेटल, ये कितना है भाई? थर्टी फाइव तो ये पड़ा हुआ है, तो इतना तो रखवा दो भाई। और कितना है? ये दस है, ये मेटल ही है ना। अबे वेट, यही मेटल है, वो तो सीमेंट है। अभी चुपचाप से मेटल लेने चल लेता हूँ, टाइम बर्बाद नहीं कर रहा मैं ज्यादा। मेरे पास वन फिफ्टी मेटल नहीं होगा भाई, अब मेरे को पक्का पता है मेरे पास पैसों की कमी पड़ जाएगी और मैं मैं आज रह जाऊंगा। Please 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 please, काश अपने पास पैसा बचाओ, वरना वरना ऑप्शन है। अबे भालू कहाँ से आ गए यार हार्डवेयर स्टोर पे? उतरते ही पता लगा मेरे को ना मार डाले। मैं गाड़ी में बैठ जाऊंगा भाई, हटी जरा। ये पहले भालू को मारू भाई, मेरे को टेंशन हो रही है। तो यहाँ पे क्या मेटल खरीदने आया है? निकल यहाँ से। अबे मर गया भाई साहब, चार गोली खाई है। चलो चलो कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, मेटल मेटल दो। पाँच सौ डॉलर की पचास प्लेट है, पर नौ सौ डॉलर है, दे दो पचास ही दे। आठ सौ प्लेट मैंने परचेस कर ली है। वन फिफ्टी प्लेट्स चाहिए थी ना, मैंने काफी सारी खरीद तो ली है, बट इतने में अपना काम नहीं होगा। कभी ये कहाँ से आ गया? अरे भाई मेरे मजाक कर रहा हूँ भाई साहब, अभी तो ये हत्या कर देता मेरी। ये मरेगा, ठीक जरा रिलोड कर लूँ पहले इधर। वैसे इतनी गरीबी आ रखी है, तू मेरे को मारेगा? इसके भाई को क्या मारा, ये तो निकल यहाँ से। ओए मर गया भाई, अभी तो मेरे को लपेट देता ये। ठीक है, बाकी मैंने यहाँ से सामान खरीद लिया, अब फटाफट से चलते वापस। एक पचास वाली बता अंदर ही रह गई थी भाई, अभी ध्यान गया, मैं इसे लेकर आया और मैंने एक सौ डॉलर की और खरीद ली है। मतलब जितना पैसा था, जितनी आ सकती थी सारी ले ली। हमें टोटल 150 चाहिए थी और अभी शायद से 150 तो नहीं हो पाएगी, बट आसपास हो चुकी है। घर के आसपास ढूंढूंगा, क्या पता थोड़ी बहुत पड़ी हो। मेरे को ऐसा लग रहा है ना शायद से अपने पास सिर्फ और सिर्फ 15 कम पड़ गई है यार। सस्ती नहीं आती यार, ये बहुत ज्यादा महंगी है, मतलब टेन डॉलर की एक प्लेट है यार। ये GREENHOUSE बनाने में ना सच में एक अलग लेवल गरीबी आ गई, बिल्कुल पैसा खत्म हो गया भाई। चलो भाई गाड़ी लेकर वापस पहुंच चुका हूँ। मैंने ना यार ग्लास ज्यादा खरीद लिए, इसको लेकर जाना चाहिए था, साथ में बेच देता लगे हाथ। ये गाड़ी मैं यहाँ पर क्यों लेकर आ गया, उधर है मेरा विंड मिल, यहाँ पे लगानी है मेरे को मेटल प्लेट। डन, इसको उठा कर लगाया इधर। अभी चाहिए इसके अंदर हंड्रेड और, तो दस और ले, ये भी ले दस, ये भी ले दस, ये ले, हंड्रेड हो गई भाई पूरी। हंड्रेड का क्या हिसाब बैठा भाई, कोई प्लेट व्लेट गिर गई है कहीं क्या यार, कोई पड़ी है क्या यहाँ पर एक आज यार, काम हो जाएगा। पचास और चाहिए बस। पीछे चेक करके आता हूँ, क्या पता पूरा एक पचास का पीस पड़ा हो। फिफ्टी प्लेट्स और खरीदने का मतलब है फाइव हंड्रेड डॉलर्स, और वो मुझे मिलेंगे पिग मार के। <laughs> चलो भाई, अभी ये क्या हो गया, मेरे सारे एनिमल मर गए। मैंने कहा तुम्हें क्या पानी नहीं दिया क्या भाई? वेट, ये मैंने गड़बड़ कर दी भाई, मेरे सारे एनिमल मर गए। और ये देखो गाइस, यहाँ पर पड़ी हुई है भाई बहुत सारी प्लेट, थर्टी एट, अभी भी पूरा काम नहीं होगा इसमें। थर्टी एट प्लेट और लग गई इधर, तीन प्लेट एरी ये भी लगा दी। One forty one total plates लग चुकी है। मेरे को भी नौ प्लेट और खरीद के लानी है, बट यार मुझे सचमुच में बहुत ज्यादा दुख हो रहा है क्योंकि मैंने अभी अभी नोटिस करा मेरे सारे के सारे एनिमल्स मारे जा चुके हैं। इनको शायद से ना मैं इनका पानी खाना डालना भूल गया। थोड़ी बहुत बकरियां और मेरा हॉर्स जिंदा बचा है, शायद से वो भी थोड़ी देर में निपट जाएगा, तो मुझे वो गड़बड़ नहीं करनी। पहले इनको खाना दे देता हूँ भाई, सच में बहुत ज्यादा दुख हो रहा है यार। वैसे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं दोबारा लाऊंगा, दोबारा इतनी जनसंख्या आ जाएगी। ये देखो इसके अंदर जीरो हो रखा है फूड, तो मेरे को फीडर पैसा भी नहीं है ना खाना डालने के लिए, प्रॉब्लम तो ये भी है भाई। ये सीमेंट मेरे पास बहुत सारा ना फालतू पड़ा हुआ है, इसको बेच के आता हूँ। और मैं ग्लास भी बहुत सारा लेकर आया था, वो भी बेच के आऊंगा। ओ भैया आज तो अलग ही लेवल बैंड बच गई भाई, सच में गलत लेवल। चलो भाई नेक्स्ट डे हो चुका है और गाइस नेक्स्ट डे हो चुका है। लास्ट नाइट स्टोर जाने का फ़ायदा नहीं था क्योंकि ऑलमोस्ट टाइम हो गया था स्टोर बंद होने का। अभी फटाफट चलते हैं हार्डवेयर स्टोर। मैंने सीमेंट और ग्लास ले लिया जो कि मैंने एक्स्ट्रा परचेज करे थे। इसको बेच दूंगा, इससे जो पैसा आएगा उन पैसों से आ, मेरे को क्या खरीदना था? हाँ मेरे को मेटल खरीदना था। सिर्फ और सिर्फ नौ दस मेटल लेना है, जो कि I hope इन सब सामान को बेच के आ जाएगा। मेरे को सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी डॉलर्स चाहिए नाइन मेटल के लिए, और साथ में मुझे ना कुछ कुछ थोड़ा पैसा बचाना है क्योंकि मेरे को अपने एनिमल्स को खाना देना है। तो टू हंड्रेड डॉलर्स उसमें पूरे जाएंगे। बाकी ठीक है, इसको रख देता हूँ मैं यहाँ पर। एंड I hope इन्हें बेचने का ऑप्शन आ जाए, वरना तो भाई रोना आ जाएगा। प्लीज़, क्या मैंने सेल कर सकता हूँ? यस, मैंने सेल कर सकता हूँ। उसके बदले मेरे को वन फोर्टी फोर डॉलर्स मिलेंगे बस। ठीक है भाई, तो मेरे को बस मेटल दे दो, मेरा काम हो जाएगा, मैं जा रहा हूँ। तो हंड्रेड डॉलर्स की आएगी टोटल, टेन मेटल प्लेट्स ले लेता हूँ। तो हंड्रेड डॉलर्स की आएगी, टेन मेटल प्लेट्स ले लेते हैं भाई। नौ चाहिए थी वैसे बस, कोई बात नहीं भाई। आज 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 बहुत ज्यादा दुख थे। अरे सीमेंट, सीमेंट नहीं बिकता क्या? अच्छा सीमेंट बिकता ही नहीं है, वो पड़ा हुआ है इसलिए। ग्लास बिकते थे वो बिक गए। लाओ भाई मेटल प्लेट दो, तुम छत पे रखो भाई मेटल प्लेट। गाड़ी का फ्यूल ना खत्म हो जाए बीच रास्ते में। एक काम करता हूँ, मेरे पास ना एक मस्त आइडिया, इनको मार देता हूँ। आइडिया बताता हूँ क्या है। इनको बस मेरे को स्किन करना है यहाँ पर। ये ये भाई एक सेकंड, छी कितना गंदा मीट है। एक कूलर लेता हूँ, इसके अंदर ये जो बियर मारा है ना, इसका सारा ये मीट भर देते हैं इसमें, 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 इसमें। जाते जाते बीच में ना बेस्ट बर्गर वालों की दुकान पड़ेगी, उनको बेच दूंगा। थोड़ा ही पैसा मिलेगा बट ना से तो बढ़िया है ना यार, कुछ भी मतलब थोड़ा ही पैसा मिलेगा बट कुछ तो मिलेगा ना इस टाइम। भाई मैं बैंक बैलेंस जीरो हो रखा है एकदम। वैसे बैंक बैलेंस से याद आया, बैंक भी तो खुला है, उससे लोन ले सकते हैं ना। उससे लोन लेता हूँ यार, अपने जो एनिमल जिंदा एटलीस्ट उन्हें खाना तो खिला पाऊँ। खोलो भाई इसे खोलो, देखता हूँ कितने का बिकेगा भाई ये बियर का मीट। आठ, ओ भाई टू, ओ लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। टू सिक्सटीन का बिक गया और दो सौ डॉलर में मैं खाना खिला सकता हूँ। हाँ भाई फाइनली सारा काम हो गया। वैसे भी अब अपना farm तो खुल ही जाएगा। उस farm में FARMING करके जो जो चीजें ग्रो होगी उसे भी तो बेच के मैं बहुत सारा पैसा कमा सकता हूँ। लेकिन यार जो भी हो, ये नया बिजनेस स्टार्ट करना ना यार मेरे लिए तो डेंजरस हो गया भाई। पहली बार हुआ है कि पैसों की एकदम कमी पड़ गई हो, वरना पहले मैं क्या करता था, अगर दस मेटल चाहिए तो मैं अलग से पचास साठ लेकर आता था। बट ठीक है भाई, दोबारा से एनिमल्स ला के पालेंगे, दोबारा हम लोग अमीर बनेंगे। फिलहाल अभी लाओ भाई मेटल प्लेट लाओ सबसे पहले तो, ये दो, इसको लाकर मैं लगाऊं यहाँ पर ताकि जो पानी की कमी है ना ये दूर हो जाए। बस ये एक मेटल प्लेट बची है, इसको यहाँ पे रखवा देता हूँ। और ये चालू हो गया क्या? E to fill all balls. चलो भाई हर जगह पानी भर जाएगा। बस मुझे यहाँ पर ये हुक लगाना है और मेरे फसल भी ग्रो होना स्टार्ट हो जाएगी। आई होप हो जाए। इसको करा ऑन, ये लेट्स गो। पानी डलना शुरू हो गया। और वेट, एक ही में बहुत सारी जगह पानी डल रहा है, तो फिर इसको यहाँ भी लगा सकते हैं। ओह नाइस, ये काफी अच्छा लगा मेरे को। मेरे को बहुत ज्यादा ज्यादा यूज नहीं करने पड़ेंगे। तो ये जो पानी डालने वाला सिस्टम है वो हर जगह लग जाएगा। यहाँ पर अब मेरे वाटरमेलन की जो सीड्स है वो यहाँ लगी हुई है। एंड आई थिंक यहाँ पर एक शेप जो है ना मिट्टी की, वो ऊपर को उठ गई है। ये देखो हल्का सा शेडो के रिफ्लेक्शन में नजर आ रहा है। और ये जो ग्रीन वाली लाइन है ना वो ग्रोइंग की लाइन है। तो हंड्रेड में से थ्री परसेंट ग्रो हो चुका है वो। अगर मैं इसके अंदर फर्टिलाइजर डाल दूं तो क्या फर्क पड़ेगा? ओ ये देखो, अच्छा वो उसकी ग्रोथ स्पीड बढ़ गई है। तो चारों के अंदर डाल देते हैं फर्टिलाइजर, इसमें भी, इसमें भी, इधर भी, इधर भी। चलो भाई, तो फर्टिलाइजर के कैन भी इंपॉर्टेंट है, इसे अंदर ही रखे रहने देता हूँ। अब मैं और चीजें लगाता हूँ। मैंने अभी पंपकिन नहीं लगाया, तो पंपकिन सीड इधर, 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 इधर। आठ मैंने पंपकिन लगा दिए, इसको वापस रख देते हैं अंदर। मेरे पास ग्रेप सीड है, ग्रेप्स भी उगने चाहिए भाई, तो ग्रेप्स लगा देता हूँ इधर। आठ ग्रेप्स लगा देता हूँ। मेरे पास है कैबेज सीड है और बेल पेपर सीड है, तो दोनों को ग्रो करते हैं भाई। सारी चीजें उगा रहा हूँ मैं, जितनी भी सीड लेकर आया था ना सबकी सब मैंने एकदम बराबर क्वांटिटी में लगा दी, कुछ भी ऐसे कम ज्यादा नहीं है। मतलब दो बेल पेपर, दो कैबेज, दो ग्रेप, दो पंपकिन, मतलब चार वाटरमेलन, चार पंपकिन, चार ग्रेप, चार ब्लैक पेपर और और क्या था एक और कैबेज, कैबेज भी हर तरफ लगा दिया है। ओ नहीं, पाइनएप्पल, स्ट्रॉबेरी, टोमेटो, ये सब तो मैंने देखा ही नहीं, ये दूसरे वाले डब्बे में था। चलो कोई नहीं, भी पहले ये उग जाए उसके बाद ये स्ट्रॉबेरी वगैरह हम लोग उगाएंगे। फिलहाल अभी सब में ना मेरे को स्पार्कलर लगाना है, क्योंकि अभी जो पानी है ना वो इन दोनों में ही है, देखो दिख रहा है, बट इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसको बस ऑन करना है और इसमें भी लगा के इसको भी ऑन करता हूँ। पहले सब में पानी का सिस्टम लगाए थे, फिर उसके बाद सब में फर्टिलाइजर डाल दूंगा ताकि वो तेज तेज ग्रो होए। तो इसको भी यहाँ पर करके ऑन, परफेक्ट। तो भाई सही क्वांटिटी में मैं खरीद के लाया हूँ सारी चीज़ें। दस लाया था, दस की दस यूज होंगी। Let's go. तो सब जगह मैंने स्पार्कलर लगा दिया, स्पार्कलर नहीं सॉरी स्प्रिंकलर, हाँ हर जगह लगा दिया है मैंने। और अभी हर तरफ पानी की कोई टेंशन वाली बात नहीं है। डन, सब में अब एकदम मस्त पानी डलेगा। अब बस इसके अंदर मुझे फर्टिलाइजर डालना है ताकि तेज तेज ग्रो होए। तो सबके अंदर ऐड करते हैं भाई, फर्टिलाइजर की कमी नहीं है। सेवन लीटर है और ये सेवन लीटर कितना यूज होएगा हमको पता क्या चलेगा। अगर मैं यहाँ पर रखूँ, देखो थ्री पॉइंट फाइव अभी बचा है, मतलब हर एक प्लांट पे डालने पे जीरो पॉइंट फाइव परसेंट यूज हो रहा है वो। I think मैंने अभी कैलकुलेट नहीं करा है। अगर इसमें डालूँ तो मतलब फोर्टीन बार होना चाहिए। तो one two three four five six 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 times ही हुआ है। तो शायद वो आधा था, वो आधा था, ये पूरा भरा हुआ है। दोबारा से काउंट करते हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve fourteen. Oh wait, इधर तो भरा हुआ है ना, इसे क्यों काउंट कर रहा हूँ मैं। अभी हो गया और शायद से ये जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है ठीक है, पूरा मतलब सही है। मैं फोर्टीन प्लॉट्स के अंदर एक फर्टिलाइजर के कैन को यूज कर सकता हूँ। और ये देखो गाइस, वाटरमेलन का तो उगना भी स्टार्ट हो गया है एकदम मस्त। देखो तीन चीजें मेरे को समझ आ गई, ये फोर्थ वाली क्या है वो मेरे को नहीं समझ आ रही। शायद से ना वो, ओ वेट, ऑल राइट, तो भी मेरे को ये चार ऑप्शन समझ आ गए हैं। पहला वाला है वाटर का कि प्लॉट में कितना वाटर है, सेकंड वाला है फर्टिलाइजर का, और थर्ड वाला है ग्रोथ प्रोग्रेस है वो पूरा कि 44% जो है ये वाटरमेलन उग चुका है। और फोर्थ ऑप्शन शायद से इन्फेक्शन, मतलब वो उसका है कि खराब हो गया या फिर नहीं। अभी जैसे बिल्कुल भी नहीं है इसका मतलब वो खराब नहीं हुआ, वो इन्फेक्शन, इन्फेक्शन नहीं यार क्या बोलेंगे उसे, खर, हम खराब बोलेंगे उसको, उसका कोई अभी शब्द नहीं है। इन कंपोस्टर को कैसे यूज करना है मुझे अभी इसके बारे में नहीं मालूम। फिलहाल अभी अपना GREENHOUSE एकदम परफेक्ट बन चुका है। यहाँ पर अब सारी चीज़ें धीरे धीरे करके ग्रो हो जाएगी। और मुझे ना एक चीज़ का ध्यान रखना होगा यार, बार बार इसमें पानी बहुत ज़्यादा यूज़ होगा, तो इसे मेरे को बार बार आकर ना ऐसे बस भरना है इसे। तो जो पानी वहाँ पर ज़ीरो हो गया था I think वो रिफिल हो जाएगा। ओ वेट, ई टू स्टार्ट। अच्छा मेरे को ये बार बार करना पड़ेगा यार। ये देखो पानी जैसे अपने आप कम हो गया था ना, तो ये थोड़ा इसका कुछ टाइम समझ गया मैं। इसको जैसे ही मैं करूंगा ना वाटर ये डालना शुरू कर देगा, ऐसे बेमतलब में पानी वेस्ट नहीं करेगा, क्योंकि प्लांट्स को भी पूरे टाइम पानी नहीं दिया जाता यार। तो ये जो स्प्रिंकलर है ये कुछ लिमिटेड टाइम के लिए काम करेगा, फिर उसके बाद अपने आप ही पानी देना ये बंद कर देगा। और ये देखो गाइस, ये अपनी एक नेक्स्ट स्टेज पे आ चुका है। फिफ्टी सिक्स परसेंट ये ग्रो हो गया है और ये 55% ग्रो हो गया है। नाइस भाई, ऐसे होते रहे। मैं आज देखूंगा कि क्या चीज़ ग्रो होके मेरे को मिलती है। और फर्टिलाइजर नहीं है क्या इसमें? ये सब इतनी धीरे क्यों ग्रो हो रहे हैं? ये तो भाई बहुत फास्ट है। शायद से ये मैंने थोड़ा पहले भी तो लगा दिए थे। ठीक है, होने देते हैं इसको। अभी कुछ रह तो नहीं रहा ना? आ वेट वेट वेट, क्यों नहीं रह रहा भाई? इतने सारे एनिमल्स मरे थे, उनका खाना पीना भी जो बचे होंगे जिंदा जैसे तैसे वो भी मर गए होंगे यार। ठीक है, मैंने क्या करा, डाल देता हूँ इसके अंदर खाना। और दो सौ डॉलर तो मेरे पास थे ही, ठीक है। सारी चीजें भर चुकी है। वाटर तो फ्री में डल जाता है, यहाँ से वाटर में डाल देता हूँ और सब में डाल देता हूँ। पैसा एकदम खत्म हो गया। एक बार अंदर चक्कर मार के आता हूँ भाई, मेरे हिसाब से तो कोई भी नहीं बचा होगा। ये भी पिग मर गया, ये काऊ भी मर गई पिग। भाई कितना नुकसान हुआ है भाई ये, थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड डॉलर। अरे बकरी बची है, अरे रुक जा, तेरे को मैं जगह देता हूँ आने की, आजा भाई। जो बकरी का बच्चा पैदा हुआ था ना वो बचा है, बकरियां भी मर चुकी हैं। ये देखो रो रही है बेचारी, वो चिल्ला रही है बकरी। ठीक है, यहाँ पर कुछ एक काम करता हूँ, जगह बनाने के लिए सबको मैं मीट में कन्वर्ट कर देता हूँ। मैं तो इन्हें काट के साइड कर देते हैं। अभी इन सबको हमको बेच के आना पड़ेगा और नए एनिमल्स लाने हैं। और यहाँ पर घास भी बहुत ज्यादा उग गई है, तो अब मैं क्या करूंगा ना, पहले यहाँ की घास काटूंगा, उसके बाद एनिमल्स को लेकर आऊंगा। भाई लिटरली यार कोई भी नहीं बचा है यहाँ पर। तो अपने घोड़े के अंदर कितनी शक्ति है भाई। अभी ये भी मरने ही वाला है यार। अब भाई खाना खा ले, कुछ पड़ा तो है इसके अंदर, खाना ही नहीं है, ये तो भरा पड़ा है बिल्कुल यार। भाई इसको चलो चलो, आया आया, आया खाना खाने आया अपने आप भाई। खा ले खा ले खा ले, आराम से खा। उधर कहाँ जा रहा है? हाँ हाँ नाइस नाइस नाइस, खा ले इसे। खा रहा है ये, अबे खा भाई इसको। भाई ये घोड़ा मर गया ना, दिक्कत हो जाएगी यार। बकरी तो शायद से खा रही है, मेरे को आवाज आ रही है, देखो ये तो खा रही है भाई, इसका फुल हो गया। हॉर्स का नहीं समझ आ रहा भाई, ये नहीं खा रहा भाई। हॉर्स मैंने बहुत महंगा लिया था, मेरा सारा पैसा इसी में बर्बाद हुआ है। अब मेरे को याद आया कि मैं गरीब क्यों हो गया। ऑक्शन में खरीदा था गाइस हमने ये वाला हॉर्स। भाई ये घोड़ा थोड़ी देर में मरने वाला है, मैं कुछ नहीं कर सकता भाई, पता नहीं क्यों नहीं खा रहा है यार। भाड़ में जा, मर जा भाई, अब नुकसान हो गया, कोई बात नहीं। हमने farming स्टार्ट कर दी है, थोड़े दिन में हम अमीर वापस बनने वाले हैं। फिलहाल हाँ farming से याद आया, एक बार देख कर आता हूँ यार कुछ उगा क्या इधर। वेट अभी तो नहीं हुआ। ओ क्यों नहीं होगा, ये देखो भाई वाटरमेलन आ चुका है एक छोटा सा, ये रहा इसमें भी, और इसमें देखो कैबेज आ चुकी है। ओह नाइस। इधर वाले प्लांट्स थोड़ा सा भाई इनको पता, अच्छा नहीं पता नहीं क्या, अच्छा ये ये नहीं उग रहे भाई सही में। इधर शायद से जो मैंने लगाया है उनका ग्रोथ प्रोसेस असलियत में भी स्लो होता होगा, बट जो भी है वाटरमेलन और कैबेज तो बहुत सही उग गए भाई। भाई लेकिन जो भी गया यार, अपने घोड़े के लिए टेंशन हो रहा है मेरे को, इसने कुछ भी नहीं खाया, इसको लेकर चलता हूँ यार एक बार अंदर। बात तो ये पूरी मानता है भाई, खाना खा लेगा तो थोड़ा बढ़िया हो जाएगा यार, अच्छा लगेगा मतलब। ये ले इधर आ और इसको खा, इसको मेरे को तो नहीं खिलाना पड़ता, खा इसे खुद से नहीं। अबे खा ले यार, मैं इसकी पिटे गए ना, पानी पी रहा है ना खाना खा रहा है, चल चुपचाप यार। अगर ये ऐसे करेगा ना तो थोड़ी देर में तो इसका खेल खत्म हो जाएगा। खा ले भाई, खा ले यार इसको भाई, इसका एकदम मुंह ला के खुसेड़ दिया। ये नहीं खाता क्या तू? अबे ये खाता ही नहीं है शायद से, तो इतने दिन तक जिंदा कैसे था ये? भाई मुझे समझ नहीं आ रहा यार अभी ये क्या चल रहा है। बाकी ठीक है यार जो भी है, ये देखो अपने वाटरमेलन पूरे के पूरे ग्रो हो चुके हैं, धीरे धीरे करके सारी चीजें ग्रो होने वाली है, क्योंकि इधर पत्तियां निकल चुकी है, इधर कैबेज भी ग्रो हो चुके हैं, जिसे मैं आई थिंक तोड़ सकता हूँ।
यस मैं इसे तोड़ सकता हूँ। भाई लेट्स गो भाई एक वाटरमेलन हमें मिल गया है। इसको इसको रखो भाई, रखो रखो, गाड़ी पे रखो। इसे बेच के नहीं आऊँगा मैं अभी अभी मैं जा रहा हूँ भाई। अब मैं जा रहा हूँ पहले तो घर पे अपनी गेम सेव करने, क्योंकि आज के लिए भाई बस बहुत है, हमने बहुत काम करा। करे मेरे एनिमल्स नहीं मरे होते ना तो मैं भी वीडियो और लंबी कंटिन्यू करता, क्योंकि आज बहुत ज़्यादा मज़ा आया भाई। बट मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मेरा FARMING करने का टारगेट था जो कि मैंने कर दिखाया। मैंने एक फ्रूट भी ग्रो कर दिया, सारी चीज़ें ग्रो हो रही है धीरे धीरे सब हो जाएगा। फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ भैया घर में सोने, गेम बंद करने। तो देखते हैं क्या कैसे चलने वाला है। तो बस आप लोग जाके यार कॉमेंट्स में बताओ। फ़िलहाल मैं आप लोगों से मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।